शुरू करते हैं चाप्टर फोटीन युनीक फेस्टिवल जो हमारे अनोखे त्योहार हैं उनके बारे में हम जानते हैं इंडिया इस नोन फॉर इट्स ट्रडिशनल फेस्टिवल्स, कस्टम्स एंड रिच्वल्स इंडिया अपने त्योहारों के लिए अपने रिते रिवाजों के लिए और अपनी परंपराओं के लिए जाना जाता है answer the following questions about some of the Indian festivals कुछ Indian festivals के बारे में यहाँ पर questions पूछे गए हैं जिनका answer हमें देना है in which festival of Kerala is a procession of decorated elephants taken out किस festival में Kerala में एक decorated elephants की कतार निकाली जाती है तो बताईए कौन सा festival है वो तो उस festival का नाम है बच्चों थिरू मन्धम कुन्नू पूरम ओके तो आगे चलते हैं in this festival of Odisha Odisha के इस festival में DT जगनात भगवान जगनात उनके भाई बलराम और उनकी बहन सुभद्रा को बिठाया जाता है एक बड़े से रत में और उसे हजारों सेंकडों श्रद्धालू उसे खीचते हैं उस festival का नाम है रत यात्रा ठीक है बच्चों which festival is celebrated by gifting colored eggs किस festival को colored egg gift करके celebrate किया जाता है जिसको जनम को symbolize किया जाता है एक दूसरे को colored egg gift किये जाते हैं friends और family को तो ये है हमारा Easter Easter is the festival The night before the day of this festival is called the night of the moon एस festival से जो पहले एक रात होती है उसे चांद रात कहा जाता है और ये celebrate किया जाता है specially बजारों में घूम कर जो के खुले आस्मान के नीचे बनाए जाते हैं तो ये है Eid Ul फित्र ओके तो दिस फेस्टिवल इज इड उल फित्र आगे चलते हैं Marking the onset of the harvest season पवित्र मौसम की पवित्र season की शुरुवात को ये mark करता है बताता है हमें ये this festival has various name in different region भिन भिन प्रजातियों में भिन भिन जगाओं पर इस festival का अलग अलग नाम है ये celebrate किया जाता है गुजरात में पतंगे उडाकर offering newly harvested cereals to a fire in Punjab और पंजाब में ये celebrate किया जाता है अनाच को आग के हवाले करकर offering newly harvested cereals जो नई फसल होती है उसे आग में डाला जाता है पंजाब में इस तरह से इसे पंजाब में celebrate किया जाता है and feasting on multi-colored हलवा in महराश्ट और महराश्ट में तरह तरह के रंग का हलवा बना कर इसे celebrate किया जाता है ये festival होता है मकर संक्रान्ती ठीक है बच्चों what is saluno better known as saluno को और better क्या किस नाम से जाना जाता है क्या कहा जाता है इस festival को this is called रक्षा बंधन okay annual celebration held at the मिनाक्षी टेंपल मदुरै celebrating मीना बाई and अलागर महा विश्णू ये एक annual celebration होता है मिनाक्षी टेंपल मदुरै में जो celebrate करता है मीना बाई और अलागर को तो ये कौन सा festival होता है बच्चों कौन बताएगा ये जल्दी से बताईए ये कौन सा festival है हमारा यहाँ पर रक्षा बंधन भी हो गया इस्टर भी हो गया तिरुमंदम कुन्णूपूरम भी हो गया यरत यात्रा भी इद उल्फित्र भी और मकर संक्रान भी ये festival है बच्चों चितिराई थिरु विजा तो इसको हम लिखेंगे C-H-I-T-I-R-A-I चितिराई थिरु विजा तो announcing the arrival of spring spring season के arrival की घोशना करता हुआ celebrations of this festival of Assam इस ये Assam का festival है ये involve करते हैं इसमें bathing को और worshipping cows को गायों को नहलाना उनकी पूजा करना feasting on the regional delicacy इनकी एक dharmic delicacy है पिथा उस पे ये feast करते हैं and perform करते हैं एक folk dance which shares its name with the festival उस dance का नाम भी इस festival के नाम के उपर ही रखा गया है तो क्या है वो भोगाली बिहू और वो कौन सा डान्स करते हैं वो डान्स करते हैं बिहू डान्स करते हैं Assam में बिहू को और इस festival को कहा जाता है बोगाली बिहू इससे ये arrival करते हैं spring का worship करते हैं cows की उन्हें नहलाते हैं feast करते हैं ये अपनी regional delicacy का जो होती है पिथा और folk dance करते हैं बिहू तो ये हैं बच्चों तरहा तरहा की जगाओं पर मनाए गए unique festivals ओके तो ये सी के साथ ये chapter फिनिश होता है